नमस्ते दिदी, ता पाइले एसपटक कुन प्रकारको अनलाइन सेवा उपल्लाब्द गराउनों उने चा? नमस्ते रोहन, येसपटक मता पाइलाई बिविन्ना प्रकारका नागरिक सिडिजन सेंट्रिक सर्विसेज जस्ते बैंकिंग सुविदा, बीमा सुविदा, कास्ट सेटिफिकेट जारी गन्नो, रेसिडेंट सेटिफिकेट को जानकारी इत्यादी तिन यहरुका अनलाइन पो गन्न सक्छु, एकदम बताउनी चु रोहन, पहिले म सुरु गर्दीचु बिविन्ना प्रकारका डिस्टिक सेवारु बाटा, जस्मा, कास्ट सेटिफिकेट, रेसिडेंट सेटिफिकेट, रा, इनकम सेटिफिकेट जानकारी इत्यादी प्राप्त होना सक्छा, तेस बारे कास्ट सेटिफिकेट को सुबिदा भारत सरकारले भारत्य संबिदान अनुसार बिसेस्ट जाती वा उपजाती भारत्य नागरी को बिसेस योजना रा, आकर्षन जस्ता फाइदा का लागी उपलब्द गराउसा कास्ट सटेफिकेट पत्रको आविदन का लागे तपाईले यी चरण हरको अनुचरण गर्ण होज पहिले यी अप्लिकेशन फॉर्म डाउनलोड गर्ण होज तेसपची बिना कुने गलती सबै जरुरी डेस्क्रिप्चन भन्ण होज तेसपची आफनो कुने पनी नजिकाईको नोटरी मा गएरा यसलाई नोटराइस्ट गर्ण होज अपलाई गर्ण भन्दा पहिले एक पटक फॉर्म लाई रामडरी पर्ण होज के मैले आविदन का साथ कुने प्रकार को दस्ताविज लगाउनु जरुरी छा हजुर तपाईले कास्ट सर्टिफिकेट फॉर्म का साथ यो दस्ताविज लगाउनु पर्छ कुने पनी एक पहिचान पत्र जस्ते मतदाता पहिचान पत्र पास्पोर्ट, ड्राइवर लाइसेंस, RSBY कार्ड, आधार कार्ड, सरकारी वा अर्द सरकारी संस्तान उरुद्वारा जारीगरी को कुने पहिचान पत्र पैन कार्ड वा मनरेगा जब कार्ड कुने पनी एक ठेगाना प्रमान पत्र जस्ते मतदाता पहिचान पत्र पास्पोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, आधार कार्ट, बिजुली को बिल, पानी को बिल, साथबट बार अनी एट एक को प्रती, वा भाड़ा को रसीत, वा टेलिफोन बिल, रासन कार्ट, वा सम्पतिकर को रसीत. कास्ट सेटिफिकेट का लागी एक एफिडेविट. आफन कुणे आफंत को कास्ट प्रूफ. तपाइको वा तपाइका पिता को प्राथमिक बिद्धेले परिताक प्रमाण पत्र को प्रती. आवेदक वा उनका पिता वा आफंत मदे कुने एक जना को जन्म प्रमान पत्र को प्रती सरकारी सेवार रेकॉर्ड को प्रती जस्मा जाती वा आवेदक का पिता वा आफंत को सामुदाई स्रेनी को उल्लेक होस सामाजिक न्याय बिबाग द्वारा जारीगरियेको एक जाती प्रमाण को दस्तावेज जांच समिती द्वारा जारीगरियेको पिता वा आफंत को बैदता प्रमाण पत्र राज्योस्वा आलेक वाग्राम पंचायत को आलेक को प्रती जाती को अदेशुचना को दिनांक भन्दा पहिले को निवास प्रमाण पत्र कास्ट सटिफिकेट का लागी के हामिले केहे आविदन सुलकपनी जम्मा गण परचा? नाई, परदैन निवास प्रमाण पत्र का लागी अप्लिकेशन भर्ने प्रक्रिया के हो? निवास प्रमाण पत्र को लागी अविदन को विदी, कास्ट सटिफिकेट जारी कर्दा अविदन करेको सरहने हुन्चा येस, मा मिला मा, कुन दस्ता विजर को अवसेक्ता परदा चा? जो डकुमेंट तपाईले निवास प्रमाण पत्र का साथ बुजावनू पन्य आवसेक्ता सा, तियो तल दिये कुछ भोटर आईडी कार्ट, पैन कार्ट, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस वा आधार कार्ट मद्दे कुणे एक पैचान पत्र धेन दिनोस कि आविदक को नाम, आप्लिकेशन रा आधर कार्ट दुबई मा एके होनु परच निर्धारित पर्फमा मा सेल्फ डिक्लरेशन, अठारा बर्सभंदा कम्ति उमेर का केटा केटियर को मामिला मा कुणे वैसक को सेल्फ डिक्लरेशन को आवसेक्ता पर्नेश अप्लिकेशन जम्मा गरेको बेला, वा तेशको सत्यापन को समयमा आविदक को तस्पीर वेब कामराले लिएनेश आविदक को तस्पीर आधार कार्ट को तस्पीर शिता मिलनो पर्छ तपाई को प्रेजेंट रेसिदेंशल प्रोफ कुणैपनी एक जो पहिले उल्लेक करिये कुथियो जन्म तिती को प्रोफ जस्ते बर्थ सर्टिविकेट, स्कूल सर्टिविकेट वा पास्पोर्ट तीन बर्ष देखी लगातार दिल्ली में वस्ते को प्रमाण जस्तो की एडुकेशन सर्टिविकेट, बिजुली को बिल, घर को कर, पानी को बिल आदी धेन दिनोस, यो जन्म जरुरी छा, कि सबे दस्तावेज ग्याजुटिट ओफिसर दरा प्रमाणित हुनु पर्छा तपाईले उनको पैजान पत्र को प्रती रा उनको फोन नमर पनी साथ माल लगाउनु पर्छा के इस प्रमाण पत्र का लागी कोने आवेदन सुल्कको आवाशेक्ता पर्छा नाई, यो सेवा एकदम निस्सुल्क हो अन्तत यो सटिफिकेट जारी हुनामा कती समय लागने छा धेरे लागबैना, रेसिडेन सटिफिकेट्स चौदा दिन भीत्र जारी हुन्छा हजुर, छानी, हामी इन्कम सटिफिकेट को बारी में पने जागरू खुनु परछा जो सबेश रोद बाटा पारिवारिक आई मा आधारीद हुन्छा येसको अप्लिकेशन को प्रक्रिया कास्ट सटिफिकेट वा रेसिडेन सटिफिकेट पत्र जस्ते हो जो हमी इन्कम सटिफिकेट को आप्लिकेशन को प्रक्रिया कास्ट सटिफिकेट साथ दिन भित्रमा प्राप्त हुन्छा मा भोटर आईडि को लागी कसरी अप्लाई गरना सक्छू भोटर आईडि बनना का लागी तपाईले एप्लिकेशन फॉर्म छा भरनु पर्चा आवेदन असेप्ट फाय पची तपाईको नाम भोटर लीस्ट मा दर छुने चा के हामिले बोटर आईटी का लागे अनलाइन पने अपलाई गणा सक्छाूं? हजुर अवस्या, बस केही साजिलाल स्टेप्स पुराई गणा पर्छा स्टेप बान, भारत को चुनाब आयो को आधिकारिक वेबसाइट मा जाना होस स्टेप टू, अबा नाशनल भोटर स्टर्विशेज पॉर्टल मा क्लिक गणा होस स्टेप त्री, तेसमची अपलाई अनलाइन फर रेजिस्ट्रेशन अफ न्यू भोटर मा क्लिक गणा होस Step 4. Details भर्ण होस र जरुरी डॉकुमेंट्स अपलोट गर्ण होस Step 5. तेश पची अन्तमा Submit मा क्लिक गर्ण होस Submit मा क्लिक गरे पची तपाईले रेजिस्टर्ट इमेल मा एक पर्सनल भोटर को ID लिंक प्राप्त गर्ण होने चा Step 5. तेश बाट तपाईले आफनो भोटर ID अप्लिकेशन को स्टेटस जानना सक्न होन चा आवेदन पची कदी दिन मा मैले मेरो भोटर ID पाउंचू? तपाईलाई तपाईको आवेदन को तीती देखी एक मैनामा आफनो भोटर ID प्राप्त होने चा बोटर ID को आवेदन का लागी हमिलाई कुन डोकुमेंट्स को आवसेक्ता पर्दा सा? येसका लागी तपाईलाई एउटा पास्पोर्ट साइज को फोटो, एउटा आइडिन्टिटी प्रूफ र एउटा एड्रेस प्रूफ को आवसेक्ता पर्ने सा हजुर, अवस्या, डिजिटल लोकर सरकार द्वारा जारी डोकुमेंट्स लाए एक्सिस करनका लागे एक सुरक्सित मां देम हो येसले आधार द्वारा प्रदान गरियेको प्रामर्निक्ता सेवा को प्रयोग गर्दछा येसले भहुतिक दस्तावे जरुको प्रयोकलाई समाप्ता गर्दछा रसरकारी संस्तान हरुमा बेरिफाइट एलेक्ट्रोनिक डोकुमेंट्स लाई साजा गर्ना सक्छम बनाऊंचा येसले नागरी खरुका लागी एक समर्पीद बेक्तिकत इस्टोरीज स्तान प्रदान गर्दछा जो उनको आधार संक्यासित चोड़ियेको हुन्च येसले सरकारी बिवाक रसंस्तान हरुमा कागजी कारभाईको कारणली हुने वाला एड्मिनिस्ट्रेटिव खर्चलाई कम गर्च येसले समय र महेनत कम गर्च किनेकी येसबाटर डॉकुमेंट्स लाई जहीले र जहाँ पने एलेक्ट्रोनिक तरिकाले प्रयोगन सकीन्छ तपाईलाई आफनो आधार संक्या र त्योसित जोड़ियेको मोबाईल संक्या को आपसेक्ता पर्च हामिले डिजिटल लाकर कसरी बनावन सक्षों? साइन अप के लागिए डिजिटल लाकर को अफिचल वेबसाइट मा जानी होई साइन अप बटन मा ग्लिक गान होई तेस प्शी आफनो मोबाईल नमबर दरच गान होई र गंचीन्यू बटन थिसनी होई आफनु मोबाल मा प्राप्त गरियेको OTP दर्जगन होश रवेरिफाई बटन थिशन होश तेस बचे आफनु यूजर नाम रपासवर्ट दर्जगन होश रशाइन अब बटन मा क्लिक गन होश आफनु आधार नमबर दर्जगन होश रवेरिफाई बटन थिशन होश OTP दर्ज गण होश रवेरिफाई बटन क्लिक गण होश तेस बची आफनु बर्तमान डकुमेंट्स लाई अनलाइन मा अपलूट गणनका लागे डास्ट बोट लाई हेर्न होश तपाईले कुणे पणी ईमेल आइचिमा अफनु डकुमेंट्स शेर गरना सक्न होश तपाईले अपलूट गरीको डकुमेंट्स लाई E-Sign पनी गरना सक्न होश जुन दस्ताविस लाई Official Digital हस्ताकसरक कु रूप मा प्रयोक गरना सक्न शा बांकिंग पनी एक आवस्यक, सिटिजन, सेंट्रीक सर्वीसो यो सर्वीस ले कस्टमर लाई आर्थिक सेवा उपलब्द कराऊंचा जैसले मानिसरो लाई आफमेजिवन राम्रो बढावनमा मदद गर्छा बर्थमान मां बैंकिंग सेवा आधुनिक भैर्याई को सा जैसले उपभोग तहरोलाई आकर्षित गर्द छा रम्मदत्मनी गर्द छा तपाईले मात्र सजीला स्टेफ्स को अनुसरान गर्णू पर्छा स्टेफ्स वन पहिली तपाईली तय गर्णू पर्छा कि तपाई कुन प्रकार को खाता खोलना चाहानूंच जस्ते सेविंग अकाउंट, करिंट अकाउंट वार रेकरिंग अकाउंट स्टेफ्स वन पर्णू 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 द्वाराव फेरिफाइट गरिने छा Step 7. अन्तेमा तपाईको आफनो नया खोलेको अकाउंट मा प्रारंबिक रासी जम्मा गर्नु पने छा Step 8. अन्तेमा तपाईले आफनो चेकबुक, पास्बुक, डेविटकाट रा इंटरनेट बांकिंग को बिवरन एकत्र गर्न सक्न हुन्छ के तपाईले बिस्तारले बतावन सक्न हुन्छ, के आमिले इंटरनेट बांकिंग सुबिदा को लाब कसेरी उठावन सक्छू हजुर, अवस्य बतावन सक्छू मानिलीनो सिस्टेट बांक फिंडिया मा तपाईको अकाउंट चा तपाईले अन्लाइन इंटरनेट बांकिंग सुरु गर्नाक लागी पहिले तपाई एस्बिआई साखामा जानू पने चा रा अन्लाइन इंटरनेट बांकिंग सुबिदा का लागी रेजिस्टर गर्नू पने चा तपाईले पोस्ट को माध्यमले अन्लाइन इस्बिआई को पहिलो बार लगन गर्ने बीवरन पाउन हुने चा तपाईले एक नौया यूजर आईडी, नौया लोग इन पास्वर्ट रा प्रोफाइल पास्वर्ट पनानू पने चा तपाईले अन्लाइन इस्बिआई इंटरनेट बांकिंग को आधिकारिक वेबसाइट www.online.sbi.com म जान होश रा लगिन बटन को चयन गर्नोश तपाई तपाईले एस्बिआई द्वारा उपलप्त गर्याई को आफनू यूजर नेम रा पास्वर्ट हालनू पर्षा तपाईले अन्लाइन इंटरनेट बांकिंग सेवा शुरू हुने चा तपाईले प्रदान मंत्री जन्दन योजना अर्थात पी एमजे डी वाई को बारेमा पनी सुन्न भाय कोला जो बीत्य समाबेस का लागे एक राष्ट्रिया मिशन हो जन्दन योजना को के उपयोग छा? जन्दन योजना ले यो सुनी सित करदा चा के हामिलाई सस्तो माध्यम ले फाइनशियल सर्वीस प्राप्त होस जस्तो की बैंकिंग सर्वीस, सेविंग्स अन्ड डिपोजिट अमाउंट, पठाईये को रकम, क्रेडिट, बीमा, रपेंशन यसका लागे हमिले कुनेबनी बैंको ब्रांच वा बिजनेस करश्पनेंट वा बैंक मीत्र आउटलेट मा गयरा जीरो बैलेंस वाला अकाउंट खोलना सक्साँ यदि अकाउंट होल्डर ले चेक बोगलीन चाहांच बने उसले मिनिमोम बैलेंस क्राइटेरिया पुरा गर्नु परछा प्रध्यान मंत्री जनधन योजना अंतरगत खाता खोलना का लागी कुन दस्तावेजहरुक आवसेक्त परदाचा तपाईलाई मात्रा आधार नंबर को आवसेक्त परचा यदि तपाईको अड्रीस पदल्यों बने बर्तमान अड्रीस को सेल्फ सेटिफिकेशन पानी पड़्याप्त हुने चा यदि आधार कार्ट नंबर चाहिना बने कुने पने ओफिशेली वैलिट डोकुमेंट को आवसेक्ता पने चा जस्तो भोटर आईडी कार्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ट, पासपोर्ट वा नरेगा कार्ट यदि इदस्तावेश मा पनी तपाई को ठेगाना चाह बने, यसले पैजान रठेगाना दुबई को प्रमाण को काम गर्ने चा के यो डाकुमेंट्स को बदली, कुने और को डाकुमेंट्स मनी लागाउना सक्कीन चा यदि कसाई सित इम बदे कुने पनी ओफिशली वालिट डाकुमेंट्स चाहिना बने, उब बैंक द्वारा लो रिस्क अर्थात कम जोखिम को स्रेणी मा चाह बने, उसले बताईयेको निमन दस्तावेश मदे कुने पनी दस्तावेश जम्मा गरी, बैंक माग हाता खुलना स जस्ते, Central Vice State Government Departments, Statutory वा, Regulatory Authorities, Public Sector Undertakings, Scheduled Commercial Banks रा Public Financial Institutions त्वारा जारियेको अप्लिकेंट्स को फोटो आइडिंटिटी कार्ड Gazette Officer द्वारा जारी एक पत्र जस्मा बैक्तिको फोटो बिदिवत रुपमा प्रमाणे केद गरियेको होश के तपाईले हामिलाई PMJDY योजना को फाइदा को बारे में बताऊना सक्नूंचा? हजूर, अवस्य यो योजनाले जम्मा रासीमा बैज उपलब्द गराउंचा एक लाह को दुरगटना बिमा दिन छा कुनै प्रकारको निम्नतम रासीको आवसेक्ता पन्ने छाईना गेसले 30,000 रुपियाको जीवन बिमा पने उपलब्द गराउंचा जो लाबार्थीको ब्रिक्तु पस्सात पात्रताका सवै सर्तहरो पुरागरेपजी प्राप्त हुनचा भारतको कुनै पनी ठाउंचा सजिले सिता पैसा पठाउंचा 5000 रुपिया सम्मको ओबरडाफ्ट सुबिदा प्रती घरमा मात्र एक अकाउंट मा उपलब्द छा विशसकरी घर की मैलालाई प्राप्त हुनचा सर्कारी योजना का लाबार्थिय रुलाई इ अकाउंटर मा प्रतेक्च ट्रांस्पर वास्तान तरंद्वरा लाब प्राप्त हुनचा छा मैना सम्मा अकाउंट को संतो सनक संचालन पसे ओबरड्राफ्ट सुबिदा को अनुमती दीनेचा पेंशन रब बीमा उत्पाधरू प्राप्त गर्ण PMJDY अंतरगत परसनल अक्सिडेंटल इंसुरेंस दाविको भुगतानी तब गरिनीचा जब रुपे कार्ड धारकले कुनेपने बैंक ब्रांच, बैंक मीत्र, ATM, POS, इकम आधिमा कम्तीमा एक सफल फाइनसियल वा नन फाइनसियल लेंदेन गरेको हुनु पर्छा येस प्रकार मानी सरुलाई बीमा सुबिदा को पने अवगत हुनु पर्छा जीवन बीमा पॉलिसी बीमा कमपनी का साथ एक प्रकार को कंट्राक्ट हो प्रिम्यम पेमेंट भुक्तान को बदली बीमा कमपनी ले बीमा गने बेक्तिको मृत्तु भायवने लाबर्थी लाई लमसम पेमेंट जसलाई डेथ बेनिफिट भनींचा प्रदान करदाचा के यो सेवा अनलाइन पने उपलप्दाचा? हजुर, येसको अनलाइन पोर्टल को मार्देमले जीवन भीमा पोलीसी किन्न सकिन्छा के तपाईले मलाई अनलाइन जीवन भीमा पोलीसी प्राप्त गने बारेमा बिस्तार सित बताऊना सक्नु हुँँचा? हजुर, अवस्य LIC को इटर्म प्राप्त गर्नक लागे तपाईले निम्न कुराहरू अनुसरन गर्नु पर्छा स्टेप वन, सबैवन्दा पहिला www.licindia.in मा जानु होई स्टेप टू, बाई अनलाइन चायन गरेपेशी इटर्म रोजनु होई तेश पचे आपनो सुनिसीत राशी रप पलिशी को अवधी रोजनु होई धेन दिनोस, पलिशी टर्म थ्यो अवधी हो जस पशा तपाई सुरक्षा राशी चाहनु होँँच पलिशी होल्डर को दुर्बाक्य पूर्ण म्रितु पची बीमा राशी को भोगतान नौमिनी बेक्तिलाई गरीनेच तेश पची यस फर्म मा केही सामन्य जानकारीरू दिनेच जसते नाम, उमेर, जेंडर, क्वालिफिकेशन आदी तेश पची एक प्रीमियम क्यालकुलेटर ले च्रैनित पारमीटर का लागे प्रीमियम क्यालकुलेट गरनेच बीमा किस्ता, उमेर, जेंडर, टर्म, अशोर्ड सम, हेल्थ रा तमाको उपयोक माते निर्बर गर्देच पचास लाग भन्दा धिरेको सुनी सित्रासी माथी गयर तमाको उपभोक्ता का लागे बीमा को प्रीमियम दर कम हुन्छ तेश पची एनुल, मन्तली, क्वार्टरली, वा हाफ एरली मद्दे कुने प्रीमियम पेमेंट मोड चुन्द होस www.licindia.in मा अनलाइन फारम भन्द होस रा अनलाइन माने किस्ताको भुगतान गन्द होस स्टेप एट, अनलाइन भुगतानी पचे एलेक्ट्रोनिक रसित अवसे राखन होस के सरकार द्वारा अन्यकुनाई इंसुरेंस इसकीम उपलब्द गराएकोच हजुर, सरकार ले अटल पेंशन योजना प्रवाइट गराएकोच जस अन्तरगत, वेकर सेक्षन का मानी सरुले आपनो ब्रिदावस्ता का लागे एक अमाउंट जम्मागरी राखना सक्षन रा, गैरुन्टिट मन्थली पेंशन अमाउंट प्राप्त गना सक्षन यस योजना अंतरगत, ग्रहाक लाई, साथी बर्षको उमेर पचे उनको योगदान रासी र अवदी को आधर माउं तयो पेंशन प्राप्त हुले चा मा अटल पेंशन योजना का लागी कसरी आविदन गरना सक्षू? तपाईले यस योजना का लागी बैंक वेबसाइट र अन्यकेही वेबसाइट मा अन्लाइन उपलब्द एक सब्सक्राइबर फोर्म को माद्देमले अपलाई गरना सक्षू? जस्तो की ये दी तपाईले बैंक बाटा अपलाई गरी रनुभाई को सबने इस्टेप्स फ़लो गरन्न होसू? स्टेप बन्दा पहिले कुणेपनी वेबसाइट बाटा अटल पेंशन योजनानार को फॉर्म डाउन्लोड गरन्न होसू? स्टेप टू, फॉर्म भन्न होस र योध्यान मा राकन्न होस की दी एको सबेज जानकारी साचो रज सही छाू? स्टेप त्री, फॉर्म का साथ आधार कार्ट को कपी अवस्य लगाउन्न होसू? स्टेप फॉर्, तेश बची जुन पेंशन तपाईलाई साथी बर्षको उमेर पची चाइन्छ, तेशको चाएन गरन्न होसू? तेश बची तपाईलाई थार लागने छा कि तपाईले हरेक बर्षा कती प्रीमियम दिनू परने छाू? स्टेप फॉर्, तेश बची आपनु सेविंग अकाउंट नंबर एंटर गण होसू? येदी तपाई सीता सेविंग अकाउंट नंबर चाईना बने तपाईले यसलाई सेम ब्रांच मा नर्मल कंडिशन का साथ जन्धन योजना अंतरगत खोलना सक्णू हुन्छाू? स्टेप सिक्स, रोजियेको पेंशन रासी अंतरगत हरेक मैना तपाईको जम्मा खाता बाटा स्वत प्रीमियम काठी ने चाू? येशको सहमती तपाईको यजना का लागी भरियेको फर्म मा दिनू पने चाू? स्टेप सेबन, इस सबै भरे पसी तपाईले एक पटक आफनु बैंक अधिकारी सिता फारंक साथ कुने अन्यट डॉकुमेंट्स को आवसेक्ता पर्षाकी पर्दैना तेसबारी सोधना सक्नू हुन्छाू? उनले तपाईका सबै फर्मालीटी जरू पुरागर्णमा मदद गने चनू? यस यजना का लागी अपलाई गने बैक्तिको एज लिमिट कती हुनू पर्षा? 18-60 बर्षा सरकाले हाई रिस्क क्याटगरी जस्ते मेकानिक, मजदूर रा धेरे यात्रगने ट्रॉक ड्राइबर हरूलाई प्रदान मंत्री जीवन जूती बीमा योजना PMJJY अंतरगत अक्सिडेंट इंसुरेंस उपलब्द गराऊंचा मा यो योजना मा कसरी नामां केद होना सक्षू? तपाईली प्रदान मंत्री सुरक्षा बीमा योजना का लागे केही सरल स्टेप्सर को पालन गरी अनलाईन रेजिस्टर गरना सक्ण हुन्छ पहिले आफनू SBI इंटरनेट बैंकिंग खाता मा लोगिन गरन होस सफलता पुरवक लोगिन गरे पसी Social Security Schemes लिंक मा क्लिक गन होस तेश पसी एक नया पेश खोलीनेश जहा तपाईले योजना रा आफनू अकाउंट नमबर रोजन परसा तेश पसी Submit बटन मा क्लिक गन होस तेश पसी CIF नमबर रोजन होस रा Submit गन होस यस पसी एक Online Application Form खोलीनेश जहा तपाईले केही बैस्टिक र नोमिनी को डिटेल दर्च गलू परछ केही डिटेल जस्ते नाम ठेगाना आधी पहले नई दर्च गरिये को हुनेश सबई डिटेल एंटर गरे पसी Enter बटन थिचन होस तेस बची तपाईले सफल रेजिट्रेस्टन को एक मैस्टेस देखनू हुनेश रो एक रेफरेंस नमबर बनी तपाईलाई प्रदान गरीनेश तपाईले Status टैप को प्रयोग गरे आपनो Online Application को Status बनी देखनू सक्नू हुन्च के तपाईले क्रिपाया हामिला यो योजना को लाब उठाऊना का लागे एज लिमीट को बारेमा बताऊना सक्नू हुन्च हजुर अवस्या येस योजना का लागे एज 18-70 बर्स हो के सरकार ले बरिष्ट नागरी करू का लागे पनी इस्तो कुने बिमा योजना प्रदान गर्दाचा हजुर अवस्या येवनेन काबिनेट ले Senior Citizens का लागे बरिष्ट पेंसन बिमा योजना दोयेजार सात्र भी पी बी वाईलाई मन्जुरी देखो सा आट प्रतिसद प्रति वर्ष को रिटन को गारिंटी दरमा योजनाले 10 वर्ष का लागे पेंसन प्रदान गर्दाचा कृपाया हामीलाई योजनाको बारेमा अजव बताय दिन होँछOT योजनाले 10 वर्ष सम्मा पक कारूप मा पेंसन को आशिरिटी दिनच योजना को उदेश्य साथी बर्ष आयुका मानिसरुलाई फाइनाश्यल सेकुरिटी प्रदान गर्णु हो बरिस्ट पेंशन भीमा योजना अंतरगत मीनिमम पेंशन पांसे रुपया रा मैक्सिमम पांस जार रुपया प्रतिमाईना दीन्च एलाईसी परिस्ट पेंशन भीमा योजना को लकिन अवदी पन्र बर्ष हो ग्रहाक सिता मन्तली, क्वाटरली, हाफ एरली र एरली आधरमा पेंशन रोजने बिकल्प हुने छ पेंशन सोजे, ECS वा NEFT को मार्देमले पेंशन भुगे को बैंक खाता मा जमा हुने छ चेक वा डिमांड ड्राफ्ट जारे गरिने छाई न एलाईसी बाट प्राप्तर नर्मल पेंशन मा कर लाग हुन छ तरा बरिस्ट पेंशन भीमा योजन अंतरगत भुगतान गरियेको प्रीमियम लाई धारा असी सी अंतरगत टैक्स बाटा छूट दियेको छ पलिसी धारकले तीन बर्ष पुरा भाईबची लोन को लाब उठाउन शकने छ खरीत मुल्यको पचातर प्रतिशत रासी उचातम संभावित लोन को रासी हुने छ पेंशन भुगिको म्रित्तु भाईमा नोमिनीले इन्बेस्टेट अमांट फिर्था पाउने छ के इस्तो कुने सेवा सरकार्दवारा उपलब्ध कर आयेको छ जस्ते मलाई आफनो लेंट डिटेल लाई एक्सेस करने अनुबते दिन छ हजुर सेंट्रल रा स्टेट गबर्मेंट लेंट रेकोर्ट लाई अनलाईन ल्याउने प्रयासमा जुटे काशन भारत को रियाल स्टेट सेक्टर मा अधिक बारत दर्शिता ल्याउना का लागी केही राजेले पहले देखिने आपनो लैंट रेकोर्ड लाई कम्पिटर राइस्ट करेको छ यो ता धेरे राम्र कुरा हो यो सर्विस माईले कसरी प्राप्त गना सक्षू बस तपाईले केही सजीलो स्टेप्स लाई फोलो गर्नू पने आवसेक्ता छा सबे बंदा पहला आपनो स्टेट को आधर मा वेबसाइट मा जानूस उदारन का लागे येदी तपाई को लैंट उत्तर प्रदेश मा छाँबने तपाई www.boolake.up.nic.in लिंक मा जानू पर्षा स्टेप टू तेश मेची तपाईले त्यो डिस्ट्रिक रोजन हो जस्मा तपाई को जमिन उपलब्दाचा माली निनोस आपनो सुची मा गौतम बुद्धन नगर चायन गन्न भायो स्टेप त्री तेश मेची तहसील वा राजस्वा मंडल को चायन गन्न होस जसको अधिकार छेत्र मा त्यो भुमी पर्दचा तहसील को तालिकामा गौतम बुद्धन नगर चायन गन्न होस रतेश मेची आपनो गाउं वा इलाका चुन्न होस मानिलीन होस तपायको जमेन अट्टा गुजरन मा चा रेविन्यू रेकर्ड मा मेंसन जमीन नमबर प्रदान गरी लान जीटेल अब प्राप्त गन्न सक्नु होस जो सजिलाई सिता अनलाइन पाउन सक्नी चा उधारन का लागी मानिलीन होस हमरो मा मिलामा सर्षटी चा तिस बची सर्षटी दर्जगर्ण होस रा सर्ष को बटन थिसन होस तपायले अधिक बीवरन जस्ते एक खसरा वा खाता पनी बर्नु पनी होन्चा येदि तपायको लांट नमबर मा अधिक अलर्टी संबने साइटले तपायको डिटेल को खोज गर्ने चा अन्तेमा नीलो बक्स मा क्लिक गर्न होस तेहां तपायले डिटेल्स देखना सक्नु हुन्चा मा सकलर्षिप का लागे अपलाई गर्ना चाहन चु तके तपायले क्रिपाया सरकार द्वारा दिएको कुने इस्तो सर्विस को बारेमा बतावना सक्नु हुन्चा जसले स्कलर्षिप सित संबन्द मा मिलामा काम गर्दा चा हजुर अवस्या नाशनल स्कलर्षिप पोटल अर्थाट NSP एक मात्र समाधान हो जसको माध्यमले स्टुडेंट स्कलर्षिप सित संबन्दित बिविन्न सर्विसेज प्रबाइट करींचा इस सर्विसेस हुन स्टुडेंट अप्लिकेशन, अप्लिकेशन को रसेत, प्रसंसकरान का साथा स्कलर्शिप लै मन्जुरे, स्टुडेंच लै बिविना स्कलर्शिप बितरन, नाशनल स्कलर्शिप पोर्टल को नाशनल इगवर्नेंस योजन आंतरगत एक मिशन प्रणाली पर योजनाक रूप मा लीएको छब. बर्तमान मा एन सिपी मा नौ भाग लीने वाला मंत्रा लै वा बिबाग रा एककाईस पञजुकेच योजना हरु छन. यो पहल को उदेश्य हो Simplified, Mission-Oriented, Accountable, Responsive र पारदर से Smart System येसले scholarship application लाई तेज र प्रभावी disposal लाई ensure गर्दशा र बिना कुने गर्बड़ी fund लावर्थी को खाता मपुग्चा यो पोटाल को प्रयोगरी मा scholarship का लागे कसरी अपलाई गर्ना सक्चू यो धिरे ही सजीलो सा तपाईले कही स्टेप्स को फालो गार्नू पने सा पहले National Scholarship Portal http-scholarship.gov.in-newstudentregfirm.ma जानू पर सा रफेरी Student Registration पेश को माद्यमले आपनू registration गन्ध होस सिस्टम दरा दिये का इंस्ट्रोक्शन अनुसर अप्लिकेशन भन्ध होस रज सब्मीट बटन मा ख्लिक गन्ध होस सेब गरे पसी तपाईले एक temporary ID पाउन होने सा पसी को डिटेल्स भन्ध का लागे आपनू temporary ID रज देट अफ बर्थ भन्ध होस रेजिस्ट्रेशन रा अनलाइन फर्म जम्मा गरे पसी एक permanent registration ID बन्ध छा जसलाई application को स्टेटस रा renewal को लागे प्रयोक गरीन छा किये मैले फर्म सब्मीट गरे पसी आपनू डिटेल्स एडिट गरना सक्छू नाई जब सम्मा scholarship application प्रक्रिया पुरा हुदैना तब सम्मा तपाईले डिटेल्स मा परिवर्तन गरना सक्णू हुन्ना मैले फ्यूचर मा आपनू scholarship को renewal कसरी गरना सक्छू scholarship को renewal का लागी तपाईले पसीनो पर्षा रेजिस्ट्रेशन गरनू भईको आपनू bank account नांबर रा date of birth का साथ आविदन गरनू पर्षा तपाईले forget registration ID मा क्लिक गरे आपनू ID फेरी पाउना सक्णू हुन्छा ये सरी नई, इह हस्पिटल सरकारद्वारा प्रदान गरीने समय बंदा इंपोर्टेंस सर्वीस मा दे एक हो यो ICT solution मा आदारीद हस्पिटल मैनेजमेंट सिस्टम हो, जो especially government sector को हस्पिटल का लागी हो पोर्टल मा हस्पिटल्स का लेस्ट सन, जसको मा देमले रोगी ले अनलाइन नियुकती बुग गरना सक्छन रोगी को रेजिस्ट्रेशन का लागे अनलाइन रेजिस्ट्रेशन सिस्टम ORS डेबलाफ गरिये कुछ यो एक अनलाइन पोर्टल हो, जहां आदार धारक नागरीकले भारत का बिविन स्टेट्स र केन्र सासित राजिहर्मा पने हस्पिटल्स मा नियुकती का लागे नामंकन गरना सक्छन इह हस्पिटल द्वारा अन्य कुँँचाई सर्विसेश प्रदान गरिन्च के मा एस द्वारा आपने पतनी का लागे पनी एपोईंट्मेंट लिना सक्छू हजूर अवस्या यसका लागे कही स्टेप्स लाइफ फलो गरन उपने साथ स्टेप वन सबे बंदा पहला sttp-ors.gov.in-copp-appointment.jsp पोटल मा जान होस तेस बजी पैसेंट को आधार नंबर दर्जगन होस यदि पैसेंट को मोबाल नंबर UIDAI का साथ रेजिस्टर हुन्चा बने UIDAI बाटा SMS द्वारा One Time Password अर्थात OTP पठाईने सा OPT appointment का लागे आधार धार को UIDAI मा आफनुज KYC डाटा लाइ Hospitals का साथ शेर गरना का लागे अनुमती दिनु परने सा यदि उसको मोबाल नंबर UIDAI का साथ रेजिस्टर चाहिन भने मले की गरनु परछा यदि उसको मोबाल नंबर UIDAI का साथ डेमोग्राफिक अथेंटिकेशन गरे पसी पैसेंट को मोबाल नंबर रा एड्रेस तथा एज जस्ता अन्य बिवरन दिने अनुरोद गरनु परछा यदि उपायोग करता सीत आदार नंबर चाहिन बने उसले अनलाइन एपोइंटमेंट कसे रे दर्च गरना सक्षा येस्तो केसेस मा यूजर ले पैसेंट को आइडेंटिटी प्रदान गरे पसी हस्पिटल बाट ओपीडी कार्ट प्राप्त गरनु परछा तेस पसी यूजर लाए एसेमेस मारपत ओपीडी एपोइंटमेंट को डीटेल को एक कन्फरमेशन पठाई ने छा आदार नम्मर बाट स्वयम लाए भेरिवेकिशन गरे पसी गबर्मेंट हस्पिटल मा डीपार्टमेंट्स को च्राइन गरन होस जहार रोगी को जासका लागे जानु पर सा तेसपसी एपोइंटमेंट को डेटलाई सेलेक्ट गरन होस रा एक एसेमेस को मारध्यम ले कन्फरमेशन प्राप्त गरन होस अन्तमा निर्दारित गरियेको डेट वा समयमा हस्पिटल जान होस आधार हरेक को लागे इंटेन गवर्मेंट भारत सरकार को तरपबाट यूनिक आइडेन्टिफिकेशन अथुरेटी द्वारा जारी गरियेको बारा अंकवाला बिसिस्ट पईचान संक्या हो मा आधार को लागे कसरे एन्रोल गरना सक्छू? आधार कार्टमा स्वयमलाई एन्रोल गरना का लागे कही चरण हरको पालना गरनुपने अवसिक्ता हुन्छ? स्टेप बन्द पईले एन्रोल्मेंट फारम भर्न होस फारम भर्णमा तपाईलाई कछिनाई भाईको खंडमा तपाईले एन्रोल्मेंट अपरेटर को मददलीना सक्न हुन्छ अपरेटर ले लोकल सपोर्ट जस्तेगाउं का अधिकारी हरू, फिल्ड इंस्पेक्टर, इंटर्डूसर, नन गबर्मेंट अर्गनाईजेशन्स अर्थाथ एन्जियो हरू रा सिबिल सोसाइटे आउट्रीज सी एसो अधिसिता सायतलीनामा तपाईलाई मार्ग दर्शन गन के हमिले आफुशिता कोने डोकुमेंट लियरा जानू परचा? अर्दे कुनैपनी फोटोकपी लियरा जानू भाइनवने एन्रोल्मेंट सेंटर ले तपाईलाई फोटोकपी उपलप्त कराऊनेशा स्टेप टू, तेसबसी भिरिफायर ले पी ओ एल, पी ओ ओ ए, डी ओ बी, पी ओ आर को जाज डोकुमेंट्स लिगानेशा तेसबसी भिरिफायर द्वारा वैलिडेट गरिये का डोकुमेंट्स को फोटोकपी मा साइन रम्मुहर लगाऊनेशा तिस बची Enrollment Operator ले Enrollment Form बाट Enrollment Software मा Verified Demographic Resident Data मा एंटर करद सा येदी तपाई को डाटा Registors Identifier द्वारा सुधारी को सापने Enrollment Operator Residence Demographic जानगारी को जाजगरी सही गरी दिन छा वा तिसलाई फिरी पूर्ण करी दिन छा तिस बची Enrollment Operator ले Welfare Services को बीतरणम लागे का संगठनर का साथ तपाई को जानकारी साजगर्नका लागे तपाई को सहमती मागने सा तदनुसार Operator ले Yes, No को रूप मा तपाई को प्रतिक्रिया जाननका लागी Enrollment Software मा एक कुपयुकत बिकल्पको चाहिन गर्ने सा Enrollment Operator ले युद जाननू परचा की RGI अर्थात जनगनना अर्थात सेंसेस अधिकारीरू जनसंख्या जनगनना सर्वेक्षन निम्ते घरमा गए का थिये र NPR रसीत नमबर अर्थात TIN सुम्पये का थिये तेस बची उनले त्यो Enrollment Software मा NPR नमबर एंटर गर्षन के 5 बर्षबंदा कम उमेर का केटा केटी एसमा Enroll होना सक्षन? हजुर अवस्य पास बर्षबंदा कम ती उमेर का केटा केटी को केशिसमा मातपिता वा अविबावक को नाम रा आधार वा Enrollment Numbers संख्या मदे एवटा दर्स गरीने सर्व NPR नमबर दर्स गरी पसे Enrollment Operator ले तपाई का आखा वा अउलेरो हराय का वा अंग बिछेद भई का संकी बनी जाज गर्ने सर्व रा Enrollment Center Supervisor ले इसको पुष्टी गर्दे सर्व यदि तपाई सिता कुने Biometric Exception साव बने यसलाई Biometric Exception को रूपमा डेमोगराफिक स्क्रीन मा पनी दर्स गरीने सा Operator ले Missing Eye Indication वा Missing Finger Indication को बिबरन मा पनी सही जानकारी दर्स गर्दे सा यस पसात अपरेटर ले तपाई लाई सोद्नी चा के के तपाई ले आफनो Present Bank Account लाई आफनो आधार सिता जोडना चाहान हुन्च वा तपाई को आधार को आधार मा एक नया Bank Account खोलना चाहान हुन्च गेदी तपाई Financial Inclusion को युजना को हिस्सा बन्नका लागे सहामत हुन्च बने अपरेटर ले युजाज गर्ने चाहा कि तपाई सिता कुनेपनी बैंक मन्दे एक मा Present Bank Account चाहा की चाहाई नगेदी तपाई सिता सुचित कमर्शिल बैंक हरु मन्दे एक Bank Account चाहा बने अपरेट गेदी तपाई एक नया Account खुलना चाहानून चाहा बने अपरेटर ले Enrollment Software मा येसको मेंसन गर्ने चाहा फ्यूचर मा तपाई का लागे एक खाता खोलीने चाहा तेसबसी Enrollment Operator ले Web Camera द्वरा तपाई को महार को तस्पिर खिसने चाहा गेदी तपाई सिता Missing Eye Indication वा Missing Finger Indication सब भने येसको कामरा ले फोटो लीने चाहा येस प्रकार Enrollment Operator ले Biometric IRIS को जानकारी लेखने चाहा अनी Enrollment Operator ले Biometrics Fingerprint को जानकारी पनी लेखने चाहा तेसबसी Enrollment Operator ले तपाई को सामू राखे को मनीटर मा दर्जभाई को डाटा देखावने चाहा रह येदी आवस्य परेमा अपरेटर ले तपाई का सबाई डीटेल पडेरा सुनावने चाहा जस्पाट यो एन्सोर गन सक्योज की सबाई डीटेल्स सही चन। किदी तपाईले डाटा मा कुणे प्रकार को सुधार को माग गर्ण हुन्छा मने Enrollment Operator ले Enrollment Client Software मा सुधार गर्णु परचा। किये इस प्रकार को परिवर्तन का लागी कुणे Documentary Evidence चाहिन्चा। हजूर उपनाम बदलनु जस्तो ठूल बदलाव को कार्य मा Enrollment Operator ले Documentary Evidence को माग करने सा। Enrollment Operator ले उसको आधार का लागी Confirmation ले Sign-Off का लागी आफनु Fingerprint प्रदान करदे सा। जो आधार Enrollment Client मा दर्जगरी को हुन्छा। Enrollment Agency Supervisor को Fingerprint को आवसेकता प्रना सक्षा। येदी कुणै अपबात जस्तो के अउली वा आखा को कमी। र येदी Biometric को Quality राम्रोशाइन वने Force Capture Option को उपयो गरीन्छा। परिचे करता को आधार मा Enrollment को केस मा परिचे करता को आफनु Fingerprint ले Sign-Off करी। यो पुष्टी गर्नु परछा की दर्ज गरिये का सबै जानकारी सही छन। येदी परिचे करता Enrollment को बेला उपस्तित भाहे न भने। Enrollment को अंतिम दिन परिचे करता द्वारा verify गरना सक्षा। येसरी परिवार का प्रमोग HOF Best Enrollment को केस मा परिवार को हेटले उसको Fingerprint ले Sign-Off करनु परछा। ये सुनी सीद गरना का लागिये की दर्ज गरिये को जानकारी सही छा। अंतमा अपरेटर ले तपाई द्वरा अनुरोद गरिये को सेलेक्टेट लैंगवेज सायन गरनु परने छा। प्रेंट रिसिप्ट मा लिगल डिकलरेशन टेक्स्ट प्रिंटेट हुने छा। तिस बची अपरेटर ले अकनोलिजमेंट स्लीप र एक A4 आकार को सीट मा सहमती फाराम प्रेंट कर्द छा। अपरेटर ले केन्र बाट प्राप्त सीट परनु पने छ। अपरेटर ले स्लीप मा साइन गर्नेशर तपाईलाई दिनेश। तिस्बसी तपाईले सहमती फाराम मा सालकु पर्षर यो अपरेटर ले फिर्ता गर्नु पर्थ। येदे निवासी पांस परसभन्दा कौम उमेरको सबने नानिका मातपिता वा अभिबावक जसको एन्रोल्मेंट आईजी सफ्ट्वेर मा दर्श गरिये कुथियो उसले सहमती फारम मा साइन गरने चा पी ओ ए पी ओ आई रड्डी ओ बी प्रमाणन क साइथ सहमती फारम लाई फेरी रजिस्टर द्वारा निर्दारीत प्रसिडियोर अनुसार जम्मा गरिन चा यो राम्रु खुरा हो तरह यदी आवस्यक छबने आधार नम्मर प्राप्त गरे पची डाटामा कुणेपनी परिवर्तन गर्ना सकीन्छ अवस्य यदी निवास्यको कुणेपनी डेमोग्राफिक वा बायोमेट्रिक डाटा को अपडेट कनू जरुरी छा मने त्यो अपडेट एन्रोल्मेंट प्रसिडियोर अनुसार गर्ना सकीन्छ यो प्रसेडियोर नया एन्रोल्मेंट समान हो, मो यो प्रसेडियोर एक्स्प्लेन गरदैचु। यो प्रसेडियोर कैप्चरिंग रेसिडेंट डेमोग्राफिक डाटा बाटा सुरू हुन्छ। यसो गर्नकलागी तपाईले मेनू बटन मार्कली गन्नु पर्षा। यो याद राखनु पर्षा कि अप्टेट एन्रोल्मेंट सुरू गर्नका लागे आधार नंबर निवासी को नाम आवसिक हुन्छ। NPR पनी एक अनिवार्य फिल्टो तरह येदी ये उपलब्द चाईन बने तपाईले नौट गिवन चेक बोक्स सेलेक्ट गन्न सक्न हुन्छ। येदी निवासी एक नवजात चाई बने क्रिपाया चेक बोक्स मा दे रेसिदेंट इस लेस दन फाइव येर्स ओल्ट लाई चाईन गर्न हुन्छ। येदी निवासी लाई आफनु बायोमेट्रिक डाटा अपडेट करने आवसेक्टा चाई बने क्रिपाया अपडेट बायोमेट्रिक डिटेल्स को चेक बोक्स चायन गर्न होस। औरकु स्टेप मा नाममा सुदार गर्न सकिन्छ। नाम एक जरुरी फिल्टो जसमा सुदार को आवसेक्टा चायन भने बने यसलाई भर्नु पर्च। नाममा सुदार गर्नका लागे अपडेटर को निव नेम टेक्स्ट बोक्स नाजी कै देखिने वाला एडिट आइकन मा क्लिक गर्नु पर्च। यसले एक नया नाम को बोक्स पनावने चा। नाममा कुणे पनी प्रकार को सुदार का लागे कुणे एक वैलिट डोकुमेंट जस्तु की आइडिन्टिटी प्रूफ और थात वेरिफिकेशन का लागे पी ओ आई का साथ नाम जोडनु आवसेक्ट चा। और को पाईला बेक्तिगत जानकारी मा सुदार गन्न हो। युँ सेक्षन मा जेंडर र एज वा डी ओ बी मा सुदार सामिल चा। एडिट आइकन मा क्लिक करे यसलाइ ठीक गन्न सकिन चा। जसले उसको सम्मंदित फिल्ट लाइ इनेबल पार चा। और को स्टेप मा संपर्क को जानकारी मा सुदार सामिल चा। बर्तमान कंटाक्ट डिटेल राई कंटाक्ट सेक्षन अनुभाग को हेडर बार को दाइने तीर वा उपलब्द एडिट आइकन मा क्लिक गरी ठीक गर्न सकिन चा। अपरेटर द्वारा मोबाल रा इमेल फिल्ट लाई छोडे रा एडिट मा क्लिक करे पसे कंटाक्ट सेक्षन अनुभाग अन्तरगत सबई फिल्ट सक्षम हुने चा। यो अपरेटर ले ध्यान राखनु परचा कि इस सबई फिल्ट ठीकले भरिये का चा। अड्रेस फिल्ट मा कुनेपनी चेंज वेरिफिकेशन का लागे अड्रेस को प्रूप पत्र जस्ते एक वैलिट डॉकुमेंट का साथ समर्थित हुनु परचा अर्थाथ वेरिफिकेशन का लागे पी ओ ए निवासी को मोबाल नमबर वा इमेल आइडि लाई सही गर्न का लागे अपरेटर लाई दिये को फिल्ट का लागे सम्मन्दित एडिट आइकन मा क्लिक गर्नु परचा। यस पेश को अंतिम फिल्ट अर्थाथ इन्फोर्मेशन सेरिंग सहमतिले निवासी को अनुरोथ अनुसार साज़ा गर्न सकिन्छा। एन्रोल्मेंट डाटा को अपडेशन मा और को स्टेफो रेफरेंस दिनु। रेफरेंस बटन मा क्लिक गरे पचे सम्मन्दित पेश खोली नेचा। यस स्टेप मा वेरिफिकेशन का लागे सही गरियेको डिटेल्स को वैलिट डोकुमेंट्स को प्रावदान सामिल चा। डेमोग्राफिक डिटेल्स मा परिबर्तन का लागे तपाईले 22 दस्ताविजक रूपमा पईचान पत्र र निवास प्रमान पत्र उपलम्द करणू पर्छा। आइडेंटिटी प्रूफ र एड्रेस प्रूफ अनुसार ड्रॉपटाउन बटन प्रतेक सेक्षन हरुमा गरियेको सुधारर को आधारमा सक्षम हुनेचा। अपरेटर लाई दियेको ड्रॉपटाउन मेनु बाटा। सो ही डॉकुमेंट को नाम चयन गर्नु पर्छा। जसको वेरिफिकेशन को पर्पोस का लागी निवासी द्वाराद जम्मा गरियेको छा। और को पेज मा सम्मन्दित डीटेल फेल्ट भर्ण होस। यू डिटेल्स जरुरी छा। येदी एन्रोल्ट निवासी एक नवजात अर्थात पास बर्ष भंदा कमती उमेर को छा। रा अन्य निवासीयर का लागी बिकल्प छा भने। एक नवजात निवासी का लागी अपरेटर को ड्रोप टाउन मेनू बटन सित सम्मन्द रुजनु पर्छा। रा उसले नाम र एन्रोल्मेंट आईडी वा आधार नमबर दर्श गर्णु पने आवसेक्ता पर्छा। पांच बर्ष वा योबंदा धेरे उमेर को निवासी का लागी यदी बिकल्प भेरिफाई यूजिंग सपोर्टिंग डकुमेंट्स रुजिये को सा बने रिलेटिब डिटेल्स फेल्ड लाई गयर अनिवार्य वा बैकल्पिक मानींचा। पांच बर्ष वा योबंदा धेरे उमेर को निवासी का लागी यदी बिकल्प इंट्रडूसर साल वेरिफाई दरेस रुजिये को सा बने रिलेटिब डिटेल्स को सत्र गयर अनिवार्य वा बिकल्प हुन्चा। पांच बर्ष वा योबंदा धेरे उमेर को निवासी का लागी यदी हेट अब दा फैमिली साल वेरिफाई दरेस रुजिये को सा बने रिलेटिब डिटेल्स छेत्र अनिवार्य हुन्चा। एन्रोल्मेंट डेटा को अबडेशन को अन्तिम इस्टेप रसित को छपाई हो। एन्रोल्मेंट फारम मा चेंज्ट डाटा सहजै जाने पची येसले दिएको डिटेल्स का साथ एक सफल वींडो डिस्पले गर्द सा। सक्सेस मैसेज येस बाटा था लागचा कि एन्रोल्मेंट डेटा मा अबडेशन सफलता पुरवग पुरा भयो। एन्रोल्मेंट आइडी एन्रोल्मेंट पुरा भय पची जुन आइडी जेनरेट हुन्चा तेसलाई एन्रोल्मेंट आइडी भनिन्चा। सोही रसीतमा पनी प्रिंटेट भहेको हुन्च डिक्लेरेशन इस्टेटमेंट को प्रिंट लाई लोकल लांग्यूस मा लिनका लागे एक चेक बोक्स पनी छ सर्विस डेलिवरी को बेला आधार कुण प्रकारले प्रयोग गर्ना सकेंच? आधार सिदिंग एकिस्तो प्रक्रिया हो जस्त्वरा निवासिहर को UID सही रूपले सेवा प्रदाता को सेवा बित्रण अर्थात डेलिवरी डाटबेस मा आधार दोरा प्रमानी करनलाई जारी गर्नक लागी जोडींच? मेरो आधार लाई SBI बैंक खाता सिता कसरी जोडना सकेंच? यसका लागी तपाई SBI इंटरनेट बैंकिंग पोर्टल www.online.sbi.com मा जान उपर सा तेसपसी My Accounts को तला लिंक योर आधार नंबर मा जान होस तेसपसी Account Number रुजन होस आधार नंबर दर्जगर्ण होस रशब्मीट मा क्लिक गर्ण होस तेसपसी मन्सित्र अर्थात मैपिंग को स्तिती को सल्हा ग्रहक लाई उसको पंजिकरित मोबाल नंबर मा दीनच तपाईले आपनो ATM चैनल को कुणेपनी ATM को प्रयोग गरे आपनो बैंक खाता क साथ आपनो आधार लाई जोडना सक्न होनच यसका लागी पहिले आपनो ATM काड श्रायप गर्ण होस रापनो पिन एंटर गर्ण होस तेसपसी मेनunction सर्वीस रेजिस्टरेशन रोज न होस आधार रेजिस्टरेशन वापंजी करन रोज न होस तेस बची खाता को प्रकार रा आपनो आधार संख्या दर्च गन होज के हामी आपनो आधार लाई मोबाल फोन बाट पने लिंक गन सक्षूं अबस्य आपनो रेजिस्टाट मोबाल नंबर पाट 566776 मा नीमने प्रकार ले SMS गन होज UID स्पेस आधार मोबाल नंबर स्पेस अकांट नंबर येदि तपाई को मोबाल नंबर रेजिस्टर्ड छाइन भने वा तपाई को आधार तपाई को खाता सितव पहिले जूडिये को सबने तपाई लाई SMS को जवाब आउने चा येदी तपाई को मोबाल नम्बर बैंक का साथ रेजिस्टर्ट सब भने तपाई लाई रिक्वेस्ट को कन्फरमेशन एसेमेस द्वारा प्राप्त हुने छा तेसपची तपाई को आदार नम्बर UIDI का साथ बैंक द्वारा जाची निछ येदी योजाच असफल रायो भने उपभोगतालाई एक एसेमेस पठाई निछ की SBI साखामा अफनु आदार नम्बर वा इ आदार का साथ संपर्क करन होज हा मिले आदार लाई बैंक ब्रांच का साथ कसेरी लिंग गर्न सक्छूं कुने पनी SBI ब्रांच मा आदार नम्बर वा इ आदार को कपीलेर जैन होज साखामा आदार पत्र को जरेक्स प्रतिका साथ अनुरुद पत्रा जम्मा गर्न बर्षा जरुरी जास्पची साखा द्वारा लिंग गरीं छू तपाईको रेजिस्टर्ट मोबाल नम्बर मा यो प्रक्रियाको जानकारी SMS द्वारा दीं छू